अस्सलामुअलैकुम, आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी पुरानी दिल्ली के बहुत ही मशहूर chicken changezi ki recipe, जिसको हम बनाने वाले हैं एकदम रेस्टोरेंट स्टाइल या फिर यूं कहिए रेस्टोरेंट से भी बढ़िया। घर पर आप इसको बनाकर तैयार कर सकते हैं। तो रेसिपी पसंद आए प्लीज़ वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब और अपने फैमिली और फ्रेंड्स में शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। तो चलिए देख लेते हैं। chicken changezi बनाने के लिए हमने यहाँ पर एक किलो चिकन ले लिया है, क्योंकि हम एक किलो की क्वांटिटी में बनाने वाले हैं। अच्छे से पहले हमने इसको वॉश कर लिया, उसके बाद इसको ड्राई कर लिया। पानी नहीं रहना चाहिए चिकन में बिल्कुल भी। अब इसको मैरिनेट करना है तो यहाँ पर टू टेबल स्पून अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड कर दिया है और लेमन जूस ऐड करना है तो यहाँ पर देखिए मेरे पास बड़े साइज़ का लेमन था तो मैंने आधा लेमन यूज़ किया है। अगर आपके पास छोटे साइज़ का है तो एक ऐड कर लीजिएगा। और टू टेबल स्पून दही ऐड कर देंगे। और देखिए दही ऐड करने के बाद अब इसमें ऐड करना है हमें टू टीस्पून यानी दो छोटे चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर और वन टीस्पून हमारी रेगुलर तीखी वाली लाल मिर्च पाउडर, वन टीस्पून ज़ीरा पाउडर, वन टीस्पून गरम मसाला पाउडर और वन टीस्पून नमक। थोड़ा सा यहाँ पर मैं रेड फूड कलर यूज़ कर रही हूँ, आप चाहें स्किप भी कर सकते हैं। कश्मीरी लाल मिर्च हमने ऑलरेडी इसमें ऐड की है तो उससे कलर अच्छा आ जाएगा, बट मैं मार्केट स्टाइल बना रही हूँ एकदम रेस्टोरेंट वाली, तो यहाँ पर कलर ऐड कर रही हूँ। अब अच्छे से इसकी मिक्सिंग करेंगे। तो देखिए मसालों को हमने अच्छे से चिकन पर लगा दिया है। अब इसको एक से दो घंटे के लिए फ्रिज में इसी तरह मैरिनेट करने के लिए रख दें। अगर आपके पास टाइम है तो ज़्यादा टाइम तक रख सकते हैं। अब यहाँ पर एक पेस्ट बनाएंगे। देखिए हमने दस से बारह काजू ले लिए हैं और टू टेबल स्पून यहाँ पर मैंने मगज़ के बीज लिए हैं। तो एक मिक्सी जार लेना है, ये दोनों चीज़ें इसमें ऐड कर देनी है। और अब इसमें आधा कप पानी डालकर हमें इसका पेस्ट बना लेना है। आप चाहें मगज़ और काजू को भिगो भी सकते हैं एक घंटे के लिए, उसके बाद इसको पीस सकते हैं। तो ये देखिए पेस्ट हमारा रेडी हो चुका है। अब एक हमने पैन रख लिया है, इसमें ऐड करना है ऑयल और तीन से चार टेबल स्पून हमने ऑयल ऐड कर लिया है। यहाँ पर हमने वन टीस्पून ज़ीरा लिया है, दो बड़ी इलायची ली है यानी काली इलायची, आठ लौंग ले लेनी है, एक फूल जावित्री का ले लेना है और आठ लिए हमने हरी इलायची, वन फोर्थ जायफल, एक इंच का दालचीनी का टुकड़ा, वन टीस्पून काली मिर्च। तो ये मसाले जाएंगे साबुत और दो तेज पत्ते। ये देखिए इनको हमें क्रैकल कर लेना है, हल्का सा इनको देखिए इस तरह से क्रैकल कर लें। उसके बाद अब इसमें ऐड करना है हमें प्याज। तो देखिए हमने यहाँ पर तीन सौ ग्राम प्याज लिए हैं जिसको इस तरह से स्लाइसेस में कट कर लिया है, तो ये ऐड कर देंगे। प्याजों को हमें हल्का सा भूनना है, बस हल्का कलर चेंज हो जाए। ये देखिए इस तरह से पिंक सा कलर आ जाए, हल्का सा गोल्डन पिंक इस तरह का हमें चाहिए। अब इसमें ऐड करेंगे हम टमाटर। तीन सौ ग्राम ही हमने टमाटर लिए हैं जिनको हमने रफली चॉप कर लिया है, तो ये ऐड कर दिया है। और टमाटर को गलने के लिए यहाँ पर वन टीस्पून नमक ऐड करेंगे। अब अच्छे से इसको हमने पका लेना है। तो देखिए मिक्स करेंगे, उसके बाद लो टू मीडियम फ्लेम पर हमें टमाटर और प्याज को कुक कर लेना है।
तो बीच में आप चलाते रहिए ताकि ये जले ना। जब इस तरह से टमाटर गल जाएं, ये देखिए, तब आप फ्लेम को बंद कर दीजिए और इसको हमने ठंडा करने के लिए रख देना है। तो देखिए टमाटर एकदम मैशी से हो गए हैं, तो ऐसे ही चाहिए। अब इसको ठंडा होने के लिए रख देंगे। तो अब करना है हमें चिकन को रोस्ट। तो इसके लिए हमने एक तवा रख लिया है। यहाँ पर मैं यूज़ कर रही हूँ अपना अगारो ब्रांड का नॉन स्टिक तवा। बहुत अच्छा तवा है। अगर आप इसको परचेज़ करना चाहते हैं तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो देखिए फ्लेम को अब हाई कर लीजिए, ऑन कर लीजिए और इसमें ऐड कर दीजिए टू से थ्री टेबल स्पून ऑयल। ऑयल को एकदम गरम गरम कर लीजिए, हाई हीटेड होने चाहिए ऑयल। और ऑयल गर्म हो चुका है, हमने फ्रिज से चिकन निकाल लिया था, दो घंटे के लिए मैरिनेट करने के लिए रख दिया था। उसके बाद इसको हमने इस तरह से अरेंज कर देना है तवे पर। अच्छा सा कलर आने देना है एक साइड से गोल्डन सा। हमें इसको गलाना नहीं है, सिर्फ इसमें अच्छा सा कलर लेना है दोनों साइड से। अब इसकी साइड चेंज कर देंगे और दूसरी साइड से भी इस तरह से गोल्डन सा कलर ले लेंगे। ये देखिए इस तरह से इस पर स्पॉट्स आने लगे ब्राउन से, तो बहुत अच्छे से ये कुक हो गया है। बस इसको एक बोल में निकालेंगे और साइड कर देंगे। और अब यहाँ पर एक मिक्सी जार ले लीजिए। हमने जो प्याज टमाटर पका कर रखे हुए थे वो ठंडे हो चुके हैं, इसमें ऐड कर देंगे और इसका एक पेस्ट बना लेंगे। और अब रख लीजिए एक बेसिल या फिर कुछ भी रख लीजिए और इसमें ऐड कर दीजिए हंड्रेड ग्राम ऑयल और फिफ्टी ग्राम यहाँ पर हम बटर ऐड करेंगे और अच्छे से दोनों चीज़ों को हमने गर्म कर लेना है। तो देखिए ऑयल और बटर अच्छे से गर्म हो चुके हैं। अब इसमें जाएगा टू टेबल स्पून अदरक लहसुन का पेस्ट और इसको हमने भूनना है ताकि इसका जो रॉ फ्लेवर है वो निकल जाए। ये देखिए इस तरह से हमने भून लेना है। अभी तक आपने इंस्टाग्राम या फिर फेसबुक पर फॉलो नहीं किया है तो जल्दी से जाइए फॉलो कीजिए, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अब इसमें ऐड करना है हमें धनिया पाउडर टू टेबल स्पून और मिर्ची पाउडर वन टीस्पून और रेगुलर लाल मिर्ची पाउडर जो तीखी वाली होती है वो भी वन टीस्पून ऐड करेंगे। हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर ऐड कर देना है। मिक्स करेंगे मसाला को, फ्लेम को लो कर दिया है हमने ताकि मसाले जले ना। ये देखिए रेसिपी पसंद आ रही है प्लीज़ वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर दीजिए। अब हमने मिक्स कर लिया था मसाला को, अब इसमें जो प्याज टमाटर का पेस्ट था वो ऐड कर देंगे। देखिए हमने जो पेस्ट बनाया था ना, वो खड़े मसाले डाले थे उसके साथ ही पीसा था, टमाटर प्याज और सभी मसालों को उसके साथ ही पीसा था। अब देखिए अच्छे से इसको हमने मिक्स कर लेना है मसालों के साथ। अब मिक्सी जार में हमने आधा कप पानी डाल लिया था और जो मसाला रह गया था वो भी निकाल लिया है। मिक्स करें क्योंकि हमें मसाला थोड़ा सा भूनना है तो पानी की ज़रूरत होगी, तो इसमें ऐड कर लिया है। अब अच्छे से इसको भूनना है। भूनते टाइम ही हमने देखिए जो चिकन मैरिनेट किया था ना उसकी थोड़ी सी इस तरह से मैरिनेशन बची थी तो वो भी ऐड कर देंगे, ऐड कर देंगे। अब अच्छे से भून लीजिए ग्रेवी को। इसी के साथ ही यहाँ पर मैं हाफ टी स्पून नमक ऐड कर रही हूँ। नमक आप टेस्ट कर लीजिए, कम लगे तो और ऐड कर सकते हैं। इसको कवर कर देंगे क्योंकि थोड़ा सा ये उछटता है। और अच्छे से भूनेंगे मसाले को। इस तरह से जब अच्छे से भुन जाए तब इसमें ऐड करना है हमें दही। तो यहाँ पर मैं एक कप दही ऐड कर रही हूँ, यानी डेढ़ सौ ग्राम, वन फिफ्टी ग्राम दही ऐड कर दीजिए। दही को हमने फेंट कर लिया है और फिर से मसाले को हमें अच्छे से भूनना है। तो इसको थोड़ा सा कवर कर लेंगे।
और कवर कर कर तब इसको अच्छे से भूनेंगे। ये देखिए मसाला भूनना बहुत ज़रूरी है, जितना अच्छा आप मसाला भूनेंगे ना उतनी ही आपकी अच्छी चंगेज़ी बनेगी। तो देखिए बहुत अच्छे से हमने भून लिया है, एकदम इस तरह से ऑयल सरफेस पर आ गया है। तो अब इसमें ऐड करेंगे काजू और मगज़ का पेस्ट और फिर से इसको हमने भूनना है। फ्लेम को लो कर दीजिए, लो फ्लेम पर अच्छे से भून लीजिए, क्योंकि जो काजू और मगज़ डाले हैं उससे ये ग्रेवी चिपकती है थोड़ी बॉटम पर। अब देखिए इसमें ऐड कर देंगे हम चार से पाँच हरी मिर्च ले ली थी, जो बीच में से इसको हमने स्लिट कर लिया है, ये ऐड कर देंगे और बस इसको मिक्स करेंगे। और अब इसमें ऐड करेंगे हम चिकन जो हमने रोस्ट कर कर रखा हुआ था, इसमें सारा चिकन हमने ऐड कर दिया है। मिक्स करेंगे और अब ऐड कीजिए वन टेबल स्पून कसूरी मेथी, जिसको हमने थोड़ा सा रोस्ट कर कर इस तरह से पाउडर बना लिया, भून लिया था और फिर पाउडर बना लिया। मिक्स करेंगे, ये देखिए इस तरह से मिक्स कीजिए और अब फ्लेम को लो कर दीजिए और कवर कर दीजिए और इसको सात से आठ मिनट पकने के लिए इसी तरह छोड़ दीजिए। यहाँ देखिए सात से आठ मिनट हो चुके हैं low to medium flame, low flame पर। ये देखिए बहुत अच्छे से मसाला भुन चुका है और चिकन में जो भी कसर थी वो और देखिए यहाँ पर गल चुका है चिकन। अब इसमें ऐड करेंगे हाफ टी स्पून गरम मसाला पाउडर, क्योंकि ऑलरेडी हमने इसमें साबुत गरम मसाले डाले हैं। और टू टेबल स्पून यहाँ पर मैं दूध की मलाई ऐड करूँगी। आपके पास फ्रेश क्रीम है तो वो डाल सकते हैं। बस अच्छे से मिक्स कर लेना है। ये देखिए इस तरह से फ्लेम हमारा लो पर है अभी। और अब इसमें बटर ऐड करेंगे, क्योंकि इसमें भर भर कर बटर जाता है। तो 50 ग्राम फिर से हमने बटर ऐड कर दिया है और अच्छे से इसको मिक्स करना है। अब फ्लेम को यहाँ पर देखिए बंद कर दीजिए। ऑयल देखिए ऊपर आ चुका है और चंगेज़ी बहुत अच्छे से भुन चुकी है। तो बस अब इसमें ऐड करना है हमें जूलियन कट किए हुए अदरक इस तरह से दो टेबल स्पून ऐड कर लीजिएगा। मिक्स करना है और वन हैंडफुल कट किया हुआ हरे धनिया मिक्स करेंगे। तो बस ये लीजिए हमारी चंगेज़ी बनकर तैयार हो चुकी है। बस इसमें हमें एक लास्ट स्टेप देना है। तो देखिए इस तरह से एकदम मसाला बहुत अच्छे से भुना है, देख सकते हैं आप, देख कर ही पता लग रहा है कि कितनी टेस्टी है। अब देखिए हमने एक कटोरी ले ली है जिसमें हमने एक कोल गरम कर लिए थे और थोड़ा सा ऑयल बटर या घी ऐड कर दें और दो से तीन मिनट इसमें स्मोक लगा लें, बहुत अच्छा एकदम फ्लेवर आएगा। तो देखिए इसमें स्मोक लग चुका है। अब कटोरी को रिमूव कर देंगे। थोड़ा सा हरे धनिया ऐड कर दिया, फिर से हमने फ्लेम को ऑन कर लिया है। एक से दो मिनट बस इसको हमने पका लेना है ताकि जो हमने स्मोक लगाया ना उसका अच्छा फ्लेवर आ जाए। अब यहाँ पर सर्व कर लेते हैं।
ये देखिए, आप इसका लुक देख सकते हैं, एकदम बाज़ार वाला है जो मार्केट में मिलती है। तो यहाँ पर मैं सर्व कर लूँगी और तोड़कर दिखाना चाहूँगी कि किस तरह से चिकन कुक हुआ है। ये देखिए, आप इसको तंदूरी रोटी के साथ सर्व कीजिए, जिसकी रेसिपी मेरे चैनल पर अपलोड है तंदूरी रोटी की। बहुत अच्छे से देख सकते हैं चिकन कुक हुआ है अंदर से, बहुत ज़्यादा टेस्टी ग्रेवी बनी है, एकदम खुशबूदार। तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा और जब भी आप ट्राई करते हैं ना तो मुझे कमेंट्स कर कर ज़रूर बताइएगा कि आपकी ये रेसिपी कैसी बनी। जिसको भी आप खिलाएंगे ना वो आपकी तारीफ़ ज़रूर करेगा, तो ट्राई करना तो बनता है। उम्मीद करती हूँ आज की मेरी ये रेसिपी आपको पसंद आई होगी। रेसिपी पसंद आई हो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। इंशाअल्लाह नई रेसिपी के साथ फिर हाजिर होंगी। अपना बहुत सारा ख्याल रखें, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।